हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। Jharkhand में साठ हजार शिक्षकों की भर्ती होगी, ये खबर कितनी सच्चाई है इसमें और किस तरह से साठ हजार शिक्षकों की भर्ती होगी, इस वीडियो में मैं आपको डिटेल से समझाऊंगा। साथ में जिन लोगों ने ASSISTANT PROFESSOR की भर्ती के लिए जो है लंबा इंतजार किया है उनके लिए भी खुशखबरी है। यहाँ पे ASSISTANT PROFESSOR की भी यहाँ पे भर्ती होगी और शिक्षा विभाग में टोटल शिक्षा विभाग में अलग-अलग तरह की वैकेंसीज आती है, वहां पे बोला गया है कि दस लाख पदों पर बहाली होगी, ऐसा दावा किया गया है। इसका वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है। I repeat, there is a no reality, it is only promises. ये सिर्फ जो है प्रोमिसेस है। अभी आगे देखिए, तो अगर ये देखो एक्चुअली अगर हम लोग टू बी प्रिसाइज कंसीडर कर लेते हैं कि ये सब कुछ जो है क्या है, मान लेते हैं कि धरती पर उतरने ही वाला है, तो ये सबसे ज्यादा फायदा नए बीएड के विद्यार्थियों को और डीएलएड वाले विद्यार्थियों को मिलेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि जो पुराने वाले विद्यार्थी, जिन लोगों ने दो हज़ार सोलह के बाद से जो है बीएड किया था, डीएलएड किया था, उनको तो JTET का भी मौका नहीं मिला था अभी तक। अब जो है अभी मिला हुआ है, तो ये JTET का जो एग्जामिनेशन है इसको होल्ड पे रखा गया है। अब देखिए इस JTET के आयोजन के बाद फिर से एक बार JTET का आयोजन होगा या नहीं होगा, इस पर भी मैं इस वीडियो में बात करूंगा। आगे बढ़े उससे पहले आप सभी लोगों को मैं बता दूं, आप हमारे टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, जहां पे आपको सभी लिंक के साथ साथ पीडीएफ वगैरह फ्री में अवेलेबल कराई जाती है, जो कि एग्जामिनेशन से रिलेटेड होता है। करना क्या है, नीचे कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। लगभग चौदह हज़ार लोग वहां पे जुड़ चुके हैं, तेरह हज़ार कुछ लोग हैं। जब आप जोड़ोगे तो शायद फोर्टीन थाउजेंड लोग टोटल हो जाएं। पहली बात। दूसरी बात कि टेलीग्राम पे जो है आपको लिंक वगैरह भी मिलता है, तो अगर आपने नोटिफिकेशन वगैरह नहीं मिलता है आपको टेली यूट्यूब के माध्यम से, तो आप टेलीग्राम से वहाँ पे लिंक की जो है अपडेट वगैरह आपको वहाँ से मिलती रहेगी। तो टेलीग्राम को ज्वाइन करना मस्ट है, पहली बात। दूसरी बात, आप प्लीज चैनल को सब्सक्राइब तो किए हो, लेकिन बहुत सारे लोगों ने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है, तो नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाता है, तो बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक जरूर करते हैं। अब देखिए आगे की बात करते हैं। अब देखिए, देखिए एक्चुअली इलेक्शन के समय तो कौन क्या कह रहा है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, किसने क्या किया है और क्या करने की क्षमता रखता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहां से देख लीजिए, जेएमएम या फिर झामुमो के घोषणा पत्र में ऐसा कानून पास करने, पेशा कानून पास करने की और वृद्धा पेंशन को पच्चीस सौ रुपए करने का वादा किया गया है। देखिए मैया योजना में ये पच्चीस सौ रुपए देंगे ऐसा इन्होंने कहा है, और डेफिनेटली हजार रुपए तो ये दे ही रहे हैं। और चौथी किस्त आज ही जो है या कल ही शाम को जारी की गई है। बहुत सारे लोगों के अकाउंट में पैसा आ भी जा, आ भी चुका है। और आने वाले देखो एक्चुअली क्या ना, देखो ये टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला इलेक्शन तेरह नवंबर को है और ठीक इसी समय जो है एक किस्त जारी की जाती है, ताकि जहां जहां इलेक्शन है वहां के लोगों को एटलीस्ट हजार रुपए पहले मिल जाए। और बीस नवंबर को जहां जहां पे इलेक्शन है वहां पे ठीक उससे पहले लोगों को हजार हजार रुपए दिया जाए। अब देखो ये इसकी टैक्टिस ना बहुत सारे लोग होते हैं मुख्यमंत्री के टीम में जेएमएम या फिर कांग्रेस या बीजेपी, सभी के पार्टी में लोग होते हैं, स्ट्रेटेजिस्ट बैठे होते हैं, वो डिसाइड करते हैं कि कौन सी योजना एक्चुअली लाने वाले हैं, कब इसकी किस्त जारी की जाएगी। हर चीज़ का एक स्टेप का जो है सिग्निफिकेंट जो है इंपॉर्टेंस होता है। तो इस तरह से जो है चीज़ों को किया जाता है। अब बात आती है कि क्या साठ हज़ार शिक्षकों की भर्ती आएगी, तो देखिए मैं आपको गारंटी के साथ बताता हूं, इनके खुद के सर्वे में, इनके खुद के सर्वे में 26 के और 24 के की बात ये कर रहे थे, ठीक है, ये छब्बीस हजार और चौबीस हजार पदों की बात कर रहे थे। तो यहाँ से अगर आप जोड़ोगे तो यहाँ से देखिए आपको 50 ही जो है भर्ती दिखने को मिलेगी, या मान लेते हैं 51,000 टीचरों की भर्ती देखने को मिलेगी। यही ये डेटा है। तो ये छब्बीस हजार पदों की भर्ती तो एक्चुअली एग्जाम ऑलरेडी लिया जा चुका है, इसमें नए वाले विद्यार्थी तो अब शामिल हो नहीं पाएंगे। अब बचा चौबीस हजार, इसकी भर्ती कब आएगी, JTET का एग्जाम कब होगा, ये सब कुछ इलेक्शन के बाद होगा। लेकिन मैं आपको गारंटी के साथ बताता हूं, अगर जेएमएम की सरकार आई तो ये चौबीस हजार पदों पे जो भर्ती आएगी इनके अगले कार्यकाल के आखिरी समय में आएगी, क्योंकि इनको वो जो है बोलते हैं ना ट्रिक पता चल चुकी है कि इलेक्शन से पहले आप तीन साल चार साल कुछ भी करो फर्क नहीं पड़ता है। इलेक्शन के आखिरी साल में, आखिरी साल में आप क्या-क्या करते हो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। आखिरी साल में अगर आप वो जो वन ईयर का टाइम बचता है उसमें आप लंबे लंबे प्रोमिसेस कर दो, झूठे झूठे फेक वादे कर दो, तो वो काम कर जाता है। एक्चुअली कुछ इन्होंने डिलीवर भी किया है, मैया योजना में हजार रुपए दिए हैं, लेकिन हजार रुपए से आप सोच के देखो, आपके पिताजी, आपकी माताजी और आपके घर में अगर दो आप भाई बहन हो, दो ही मैं मान लेता हूं, तो उस हजार रुपए में क्या आपका परिवार चल जाएगा? अब कुछ लोग नीचे कमेंट सेक्शन में आएंगे, मुझे बीजेपी का एजेंट या फिर एक्स वाई जेड का एजेंट बताने लगते हैं। मैं आपसे तार्किक सवाल पूछ रहा हूं, आप चिढ़ क्यों जाते हो मुझसे? मैं पता है कि बहुत सारे लोग जेएमएम को ही वोट करेंगे, मुझे उससे कोई दिक्कत नहीं, आपकी स्वतंत्रता है, आपका राइट टू वोट का अधिकार है, आप कीजिए वोट, लेकिन अपने आप से पूछ के देखिए हजार रुपए में आपका परिवार चल जाएगा क्या? उसी तरह से प्रधानमंत्री ने भी जो है बहुत सारे प्रोमिसेस किए हैं, उनका भी जो प्रोमिसेस है वो फेक प्रोमिसेस रहा था, दो करोड़ रोजगार हर साल देंगे। तो पीएम मोदी को हम लोग लोकसभा के इलेक्शन में जो है सवाल पूछेंगे उनसे, लेकिन हेमंत सोरेन से सवाल कब पूछा जाएगा? विधानसभा इलेक्शन के दौरान। अब यहाँ पे देखिए मैं आपको दो तीन चीजें बता देता हूं जो इनके द्वारा जो है घोषणा की गई है, जो कि आपसे रिलेटेड है डायरेक्ट। यहां से देखिए, शिक्षा और रोजगार में दस लाख बहाली का वादा किया गया है। कहां कहां पर? तो ये इनके द्वारा कहा गया कि 500 सीएम जो एक्सलेंस स्कूल है ये नया खोला जाएगा। अब देखिए मैं आपको एक्सलेंस स्कूल की भी जो है दावे की जो है पोल पट्टी खोल देता हूं। अब देखिए आपको बुरा लगे अच्छा लगे फर्क नहीं पड़ता, मैं फैक्चुअल डेटा बता रहा हूं, डिफर कर जा सकते हो आप, लेकिन जो सच है फैक्ट है उससे आप मुकर नहीं सकते हो। पिछले बार हम लोगों से टीजीटी और पीजीटी में आवेदन लिया गया था या नहीं लिया गया था? लोग पोस्ट ऑफिस में लंबे लंबे लाइन में लगे, बैंक ड्राफ्ट बनाया उन लोगों ने, ड्राफ्ट का पैसा किसने खाया? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, वो भर्ती अभी तक नहीं हुई, दो से तीन साल बीत गए, वो भर्ती का पैसा किसके पैकेट में गया ये सरकार बताए हमें, उसकी बहाली क्यों नहीं हुई ये बताए। अब आप मेरे बात से सहमत हो तो नीचे कमेंट करके आप बताना, जी हाँ ये जो है टीजीटी पीजीटी में हम लोगों से आवेदन मांगा गया था, पैसे भी नहीं लौटाए गए। टीजीटी और पीजीटी लिखिएगा, मुझे पता चलेगा कितने लोग मेरी बात से सहमत हैं। ये जो नंगा नाच किया जाता है रोजगार देने का, इस पे हेमंत सोरेन ने क्या कदम उठाया और क्या इसकी रियलिटी है, मैं आपको सिर्फ वो रियलिटी चेक दे रहा हूं। आगे देखिए, ये इन्होंने कहा है, इसके अलावा हर पंचायत में 4500 स्कूल खोलेंगे। वाह वाह, राम राज ही आने वाला है। अगर हेमंत सोरेन आ जाते हैं तो राम राज ही आने वाला है। पीएचडी वगैरह की जो है एजुकेशन फ्री में की जाएगी, फलाना चिलाना ढिमकाना इन्होंने लिखा है। जेएसएससी और सीजीएल की परीक्षा हर साल लेंगे, बताइए हर साल ये लेंगे, लेकिन ले पाए हैं क्या? सीजीएल में देखिए इन्होंने क्या क्या जो है घपला किया। सबसे पहले इन्होंने क्या किया, इंटरनेट को बंद कर दिया, ठीक है, पेपर लीक ना हो इसके लिए बंद किया, लेकिन जो विद्यार्थियों ने सबूत रखे उसके बाद को माना क्या? हेमंत सोरेन को कैसे पता चल गया कि पेपर लीक नहीं हुआ है, या हमें कैसे पता चल गया पेपर लीक हो गया है? एक इन्वेस्टिगेशन, जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है या फिर जो राज्य सरकार की पुलिस है, उसी से एक जांच तो करा लेते भाई। आपने जांच भी नहीं कराया, आपने जांच भी नहीं कराया और कह दिया पेपर लीक नहीं हुआ है। कैसे मान लें हम? आप जांच कराइए ना, उसके बाद चीजें होगी। तो अब देखिए इन चीजों से क्या समझ में आ रहा है आपको कि हाँ ये साठ हजार पद में जो है छब्बीस हजार तो पहले से ही आपके लिए भरा हुआ है। ये चौबीस हजार की भी भर्ती आएगी, डेफिनेटली आएगी। इस भर्ती में साल के आखिरी समय में, अभी तो तीन साल भर्ती नहीं देंगे हेमंत सोरेन, ये मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं। आ जाए तो फिर बोलते हैं ना कि मेरी अगर बात गलत होने से आपका बेनिफिट हो जाए तो मैं गलत होने के लिए भी तैयार हूं। ये चौबीस हजार की बात हो गई। अब देखिए एक हाई स्कूल का जो है भर्ती वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। हाई स्कूल की भर्ती भी शायद हेमंत सोरेन के सरकार में आ जाए, क्योंकि वो बहुत लंबे अरसे से नहीं आया है। अगर मैं बोलूं तो लगभग लगभग दस साल हो चले हैं। हाँ, ASSISTANT PROFESSOR की बात करूं, अब देखिए ASSISTANT PROFESSOR की अगर मैं बात कर लूं तो देखिए ASSISTANT PROFESSOR की भर्ती के बारे में सबसे पहले चंपाई सोरेन जी ने अपने कैबिनेट से जेट का जो नियमावली है उसको पारित किया था, लेकिन जेट की परीक्षा नोटिफिकेशन वगैरह कुछ भी नहीं आया है। हाँ, हेमंत सोरेन ने जो है इसे ठंडे बस्ते में डाल दिया है। तो हाँ, जेट की परीक्षा होगी। <clears throat> सॉरी, आप लोग जिन लोगों ने ग्रेजुएशन कर रखा है वो लोग फटाफट पीजी कर लें, यहाँ पे आपको मौका मिलेगा। देखिए जो बात सच है वो मैं आपको बता रहा हूँ, पीजी कर लीजिए। पीजी करने में बहुत पैसा नहीं लगता है, आप अपने आसपास के कॉलेज में जाएं, वहाँ पे बहुत मिनिमम फी में जो गवर्नमेंट कॉलेज के फी होते हैं उसमें आपका पीजी हो जाएगा, तो पीजी कर लें। दूसरी बात कि नए विद्यार्थियों के लिए, बीएड और डीएलएड वाले विद्यार्थियों के लिए, जिन लोगों ने JTET का फॉर्म नहीं भरा है उनके लिए फिर से एक बुरा सपना साबित होने वाला है, क्योंकि चौबीस हजार के पहले ये मुझे नहीं लगता है कि एक JTET का आयोजन करेंगे, क्योंकि छब्बीस हजार के पहले इन्होंने JTET का आयोजन नहीं किया है। ये एक्चुअली इनके सरकार में पता ही नहीं है कि टेट परीक्षा का मतलब क्या होता है। तेरह सौ रुपये, पंद्रह सौ रुपये इन्होंने एग्जाम का फॉर्म भी लिया है। तो खैर ये इनकी चीज़ें हैं, ये समझें इसके बारे में। मेरा काम था आपको सच्चाई से रूबरू कराना कि इसकी क्या सच्चाई है। खैर आप मुझसे सहमत असहमत दोनों हो सकते हैं, नीचे कमेंट करके बताइएगा। तो ये थी हकीकत और दावों का जो पोल है वगैरह वगैरह मैंने आपको बता दिया। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को आपने यहाँ तक देखा, प्यार दिया, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। इस वीडियो को शेयर करें किसी व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप में ताकि लोगों को सच्चाई पता चल सके। दूसरी बात, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.